आज हम इस वीडियो में जीके के कुछ इंपोर्टेंट अब्जेक्टिव को देखेंगे जो कमपेटेटिव एकजाम में बार बार पूछे जाते हैं तो आज सा करताओं कि यह वीडियो आपको अच्छा लएगा तो चलते हैं इस जीके के कोशन के उपर फर्स्ट कोर्शन है गोवा राजे की रजधानी कहा है तो जो इसका सही उत्तर है वो आप्शन है पंजी जो है गोवा राजे की रजधानी है गरबा किसी राजे की निरित्य सैली है जो इसका सही उत्तर है वो option C है गुजरात राजे की निरित्य सैली है गरबा गेट का मुख्याले कहा इस्तित है जो इसका सही उत्तर है वो option A है गेट का मुख्याले जो है जनेवा में इस्तित है तो नेक्स्ट कोर्षन है वितामिन B1 की कमी से कौन सा रोग होता है तो जो इसका सही उत्तर है वह आप्शन D है बेरी बेरी जो रोग है वितामिन B1 की कमी से होता है नेक्स्ट कोर्शन है सीवा जी की ताज पोसी कहां की गई थी तो जो इसका सही उत्तर है वो अप्शन सी है राय गड में सीवा जी की ताज पोसी की गई थी नेक्स्ट कॉर्शन है महमूद गजनवी ने भारत पर कितनी बार हमला किया था तो जो इसका सही उत्तर है वो उप्शन B है 17 बार हमला किया था भारत पर महमूद गजनवी ने नेक्स्ट कोर्शन देखेंगे तो नेक्स्ट कोर्शन है सिरलंका को पहले किस नाम से जाना जाता था तो जो इसका सही उत्तर है वो अप्शन C है सियोल के नाम से सिरलंका को पहले जाना जाता था नेक्स्ट कोर्षन है सामपेक्च घनतों की काई क्या है तो जो इसका सही उत्तर है वो उप्षन ये है ग्राम प्रती घन सेंटीमीटर जो है सामपेक्च घनतों की काई है नेक्स्ट कोर्षन देखेंगे तो नेक्स्ट कोर्षन है भारत किस वस्त सहयुक्तराश से जुरा तो जो इसका सही उत्तर है वो अप्शन C है 1945 इसमी में भारत जो है सहयुक्तराश से जुरा नेक्स्ट कोर्षन है भारत सर्गार दोरा किस वर्ष भारतियरी जर्ब बैंक को अधिकार में लिया गया तो जो इसका सही उत्तर है वो अप्शन B है उत्तर है वो अप्षन डी है लहौर के अधिवेसन में पारित किया गया था पुर्ण सोराज को next question है रॉकेट के सिधान्त पर कारी करता है तो जो इसका सहिँ उत्तर है वो औप्शन A है, गोपाल जो वे बंगाल में पाल राज वन्स का संस्था बग था नेक्स्ट कोंचन है, राष्क्पती द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्य को 만वित किया जा सकता है तो जो इसका सही उत्तर है वो option C है 12 सदस्य को राष्ट बती द्वारा राज्य सवा में मनोनित किया जा सकता है नेक्स्ट कोशन देखेंगे तो नेक्स्ट कोशन है इसराइल की मुद्रा क्या है तो जो इसका सही उत्तर है वो अप्शन डी है सेकेल जो है इसराइल की मुद्रा है नेक्स्ट कोर्शन है परसीद पवित्र हिंदू तिर्थ इस्थान अमरनाथ किस राजे में इस्तित है तो जो इसका सही उत्तर है वो अप्शन है जम्मु खस्मीर में इस्तित है अमरनाथ नेक्स्ट कोर्शन है रसोई में इस्तिमाल होने वाले नमक का रसाइनिक नाम क्या है तो जो इसका सही उत्तर है वो अप्शन C है सोडियम कुलडाइड जो है रसोई में इस्तिमाल होने वाले नमक का रसाइनिक नाम है नेक्स्ट कोर्शन है तो नेक्स्ट कोर्शन देखेंगे 100 डिग्री सेल्सियस तपमान का मान केल्विन पैमाने पर कितना होगा तो जो इसका सही उत्तर है वो अप्शन भी है 270 केल्विन होगा 100 डिग्री सेल्सियस तपमान पर केल्विन का मान नेक्स्ट कोर्शन है जिस दर से बैंक RBI को रिन देता है वो क्या कहलाता है तो जो इसका सही उत्तर है वो option B है रिवर्स रेपो दर कहलाता है चिराव बास निरित्टे किस राजय से सम्मंदित है? जो इसका सही उत्तर है वो अपशन D है मिजोरम राजय से सम्मंदित है चिराव बास निरित्टे नेक्स्ट कोर्षन है संयुक्त राज संग महा सवा का कार्याले कहा इस्तित है तो जो इसका सही उत्तर है वो अप्षन है निव यर्क में इस्तित है संयुक्त राज संग महा सवा का कार्याले next question देखेंगे, तो next question है सतपूरा अयों बिंध्याय के बीच बहने वाली नदी कौन सी है तो जो इसका सही उत्तर है वो option D है, नर्मदा नदी जो है सतपूरा अयों बिंध्याय के बीच में बहने वाली नदी है नेक्स्ट कोशन है वुकाम की त्रिविता किस यंत्र से मापी जाती है तो जो इसका सहिऊ उत्तर है वो औप्षन C है रियक्टरी स्केल से वुकाम की त्रिविता जो है मापी जाती है नेक्स्ट कोशन देखेंगे तो नेक्स्ट कोशन है रंगा स्वामी कप किस खेल से सम्बंदित है तो जो इसका सही उत्तर है वो अप्शन भी है रंगा स्वामी कप जो है होकी खेल से सम्बंदित है नेक्स्ट कोशन है भारतिये समिंधान का कौन सा अनुछेद राष्टपती को सरकार से सुचना प्रात करने की सकती परदान करता है तो जो इसका सही उत्तर है वो अप्सन सी है अनुछेद 781 जो है भारतिये समिंधान का वो अनुछेद है जिसके तहद राष्टपती को सरकार से सुचना प्रात करने का सक्ति परदान है next question देखेंगे तो next question है भारतिय वितिय वर्स कब से प्रडव होता है तो जो इसका सही उत्तर है वो option D है एक April से भारतिय वितिय वर्स जो है प्रडव होता है अगर यह video आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को लाइक करेंगे शेयर करेंगे सब्सक्राइब करेंगे थाएंगे फूर वाचिंग इस वीडियो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब मैं चैनल